तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Prashant Sharma और आज हम एनालाइज करेंगे टोरेंट फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड कंपनी को। बात करें तो इंडिया की टॉप टेन फार्मास्यूटिकल कंपनी में से एक कंपनी है। कंपनी काफ़ी अच्छा बिजनेस है, काफ़ी अच्छे ब्रांड्स कंपनी होल्ड करती है और आज की इस वीडियो में इसी कंपनी का हम Fundamental Analysis करेंगे। दूसरी बात, आपको एक बात और बता दें, ये जो वीडियो है हम अपने सब्सक्राइबर्स की डिमांड पे बना रहे हैं और अगर आप भी चाहते हैं आपके लिए किसी कंपनी का Fundamental Analysis करें तो हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप उस कंपनी का नाम लिख सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द वीडियो बना के आपको उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे दें। दूसरा एक अनाउंसमेंट और करना है कि हमने अपने चैनल पे अब चैनल मेंबरशिप का ऑप्शन भी खोल दिया है। अगर आप चाहें तो हमारे चैनल की पेड मेंबरशिप ले सकते हैं जो कि 159 पर मंथ की है। उसके अंदर आपको काफ़ी फैसिलिटीज़ हम लोग देंगे। उसमें एक तो जो मेंबर्स की रिक्वेस्ट आएंगी उसको प्रेफरेंस मिलेगी कि कौन सी वीडियो बनानी है, दूसरा अर्ली एक्सेस मिलेगा न्यू वीडियोस के लिए और साथ हम लाइव स्ट्रीमिंग भी करेंगे अपने मेंबर्स के लिए। तो हमें आपका सपोर्ट चाहिए, अगर आपको वैल्यू लगती है तो आप उस ऑप्शन को भी देख सकते हैं। अब बात करते हैं हम अपनी कंपनी टोरेंट फार्मास्यूटिकल के बारे में। बात करें तो लीडिंग इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनी है। कंपनी रिसर्च, डेवलपमेंट और मैन्युफैक्चरिंग काम करती है फार्मास्यूटिकल में और कंपनी मेनली दो चीज़ें बनाती है, जेनरिक फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशंस और एपीआई, एपीआई यानी एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स, और टॉप टेन कंपनी से एक कंपनी है। बात करें कंपनी कौन कौन से थेरेपी एरिया में अपने प्रोडक्ट्स बनाती है, तो कंपनी मेनली जो की एरियाज हैं वो उसके कार्डियोवैस्कुलर है, central nervous system, vitamin and nutrients और एंटी डायबिटीज़, इस तरह की थेरेपीज़ के लिए कंपनी ज़्यादातर अपनी जो दवाइयाँ हैं वो बनाती है। फिर बात करें कंपनी की मार्केट पोजीशन की, जिसमें बात की थी कंपनी टॉप टेन में, तो कंपनी एट्थ रैंक होल्ड करती है इंडियन फार्मास्यूटिकल मार्केट के अंदर। कंपनी के पास में सोलह ब्रांड हैं जो कि इंडिया के टॉप फाइव हंड्रेड ब्रांड में से आते हैं और साथ साथ कंपनी के पास दस ऐसे ब्रांड्स हैं जो कंपनी को हंड्रेड करोड़ पर ईयर का रेवेन्यू भी जनरेट करके देते हैं। तो कंपनी काफ़ी अच्छे ब्रांड्स होल्ड करती है और काफ़ी अच्छा मार्केट पोजीशन भी है। ये बात है इंडियन मार्केट की। बात करें यूएस मार्केट की, तो यूएस के अंदर में हंड्रेड प्लस ANDAs हैं जो गवर्नमेंट से वहाँ की जो यूएस एफडीए है वहाँ से अप्रूवल है और साथ साथ पचास से ज़्यादा ANDAs pipeline में जो अभी पेंडिंग है अप्रूवल के लिए कंपनी उसको ऑलरेडी फिल कर चुकी है और साथ साथ कंपनी चालीस से ज़्यादा प्रोडक्ट जो है वो नए लॉन्च करने वाली है अगले तीन साल के अंदर यूएस की मार्केट के अंदर। तो बात करें तो सौ से ज़्यादा ऑलरेडी ANDAs approve हैं और कंपनी लगातार नए ANDAs fill कर रही है, तो वहाँ से भी कंपनी को नए प्रोडक्ट बनेंगे तो और अच्छे से मार्केट पोजीशन वहाँ पे भी कंपनी होल्ड कर लेगी। फिर बात करें कंपनी के रेवेन्यू मिक्स की कि कंपनी को कहाँ कहाँ से कितना रेवेन्यू आता है, तो कंपनी जो ब्रांडेड जेनरिक्स बनाती है वहाँ से कंपनी को सिक्सटी टू परसेंट आता है और जो कंपनी नॉन ब्रांडेड जेनरिक्स बनाती है वहाँ से कंपनी को थर्टी एट परसेंट आता है और जो कंपनी एपीआईज बनाती है वो कंपनी खुद यूज़ करती है, उसको बाहर मार्केट में सेल नहीं करती है, तो वो आपका खुद के यूज़ के लिए कंपनी एपीआईज बनाती है। फिर बात करें कंपनी की इंटरनेशनल प्रेजेंस की, बात की कंपनी यूएस में तो है ही है, कंपनी उसके अलावा चालीस अलग अलग कंट्रीज़ में अपने जो प्रोडक्ट्स हैं वो सेल करती है। उसमें रेगुलेटेड मार्केट जैसे यूएसए की मार्केट है, उसके अलावा एमर्जिंग मार्केट्स भी हैं, तो कंपनी मेनली यूएसए, यूरोप, ब्राज़ील इस तरह की कंट्रीज़ में काम करती है और बारह कंट्रीज़ में कंपनी की डायरेक्ट प्रेजेंस है और बाकी जगह कंपनी एक्सपोर्ट करती है।
फिर बात करें कंपनी की इंटरनेशनल रिवेन्यूज़ की, तो कंपनी को इंडिया से 47% होता है, यूएस से 16% यानी कि 16% होता है, जर्मनी से 13%, ब्राज़ील से 8% और बाकी दूसरी कंट्रीज में कंपनी एक्सपोर्ट करती है वहाँ से कंपनी को 16% का रिवेन्यू आता है। फिर बात करें कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज, कंपनी उसमें कितनी यूनिट्स हैं, क्या चीज़ें हैं, तो कंपनी उसमें 8 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ इंडिया के अंदर हैं और एक मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी जो है वो यूएस के अंदर, यानी कि 7 हो गए इंडिया के, टोटल 8 हैं, 7 इंडिया के अंदर और एक यूएस के अंदर, टोटल 8 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है कंपनी के पास में। फिर बात करें कंपनी की are and D capabilities की, तो कंपनी काफ़ी अच्छे से रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम भी करती है, क्योंकि कंपनी एक ऐसे बिजनेस में जहाँ पे लगातार रिसर्च चाहिए, नई नई दवाइयाँ बनानी पड़ती हैं, बहुत सारी चीज़ें चेंज होती हैं, रेगुलेशन चेंज होती हैं, तो कंपनी अच्छे से आर एन डी का काम भी करती है। और कंपनी हर साल 5 से 6% जो टोटल उसका साल का रेवेन्यू होता है उतना पैसा कंपनी अपनी रिसर्च एंड डेवलपमेंट की एक्टिविटीज में खर्च करती है। कंपनी में 700 ज़्यादा साइंटिस्ट की टीम है और कंपनी की जो आर एन डी फैसिलिटी है वो गुजरात के अंदर, तो कंपनी काफ़ी अच्छे से आर एन डी का काम भी करती है। फिर बात करें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की, किन किन लोगों ने अपना पैसा इस कंपनी इन्वेस्ट किया है, तो प्रमोटर्स के पास में कंपनी के 71% शेयर्स हैं, एफ आईज के पास में 14% हैं, डी आईज के पास में 7% हैं और पब्लिक के पास में भी 7% है। तो कुल में बात करें तो एफ आईज और डी आईज के पास में ट्वेंटी परसेंट, वन परसेंट का काफ़ी अच्छा खासा स्टेक एफ I D ने भी लिया है ज़्यादातर। लेकिन बात करें जो शेयर होल्डर्स हैं वो प्रमोटर्स ने अपने पास रखे हुए हैं। तो कुल मिलाकर बात करें कंपनी के सारे बिजनेस प्रोफाइल की, तो हमने काफ़ी अच्छे से देख लिया। कंपनी का इंडिया बिजनेस काफ़ी अच्छा है, यूएस में भी काफ़ी अच्छा है, सारे अप्रूवल्स वगैरह कंपनी के पास में हैं और कंपनी इंडिया की 8वीं सबसे बड़ी कंपनी है, काफ़ी अच्छा मार्केट शेयर है। तो क्लियर हमें दिखाई दे रहा है कंपनी काफ़ी अच्छा बिजनेस प्रोफाइल होल्ड करती है। और अब हम बात करते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में कि पिछले 5 साल में कंपनी के रिवेन्यू और प्रॉफिट्स में कैसी ग्रोथ आई है। उसके लिए कंपनी के पिछले 5 साल का डेटा हम चेक करते हैं। सबसे पहले देखें यहाँ पे कंपनी का रेवेन्यू, तो 2020 में कंपनी के रेवेन्यू लगभग 8000 करोड़ के, जो कि 2024 में काफ़ी अच्छे से इंक्रीज होकर 10,728 करोड़ हो गए हैं। बात करें परसेंटेज में तो 8% के सीजर से कंपनी में ग्रोथ आई है। तो ग्रोथ तो कंपनी में आई है लेकिन बहुत ज़्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी ग्रोथ नहीं है, स्टेगनेंट सही है कंपनी। 8% की बात करें तो 10% नीचे अगर ग्रोथ है तो बहुत ज़्यादा अच्छी ग्रोथ वो नहीं होती, उससे प्लस हो तो ही बेटर माना जाता है। तो कंपनी ठीक ठाक रेवेन्यू अपने जनरेट कर रही है लेकिन बहुत ज़्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी ग्रोथ कंपनी में नहीं है। फिर बात करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो पिछले 5 साल से कंपनी 30% के एवरेज से यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन मैनेज कर रही है, ये अच्छा नंबर है। कभी 27% हुआ, कभी 31 हो गया, लेकिन बात करें एवरेज की तो 30% के आसपास कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट मैनेज कर रही है, जो कि इंडस्ट्री के हिसाब से काफ़ी अच्छा है। फिर बात करें नेट प्रॉफिट की, तो 2020 में 1000 करोड़ के आसपास और 2024 में सोलह सौ छप्पन करोड़। यहाँ पर देखें तो 13% के सी जी आर से कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है। तो कंपनी का जो रेवेन्यू या सेल्स है वो 8% बढ़ी है, लेकिन कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो 13% बढ़ा है, तो ये अच्छा नंबर है। बात करें तो बहुत ज़्यादा ग्रोथ कंपनी में नहीं आई है, लेकिन फिर भी प्रॉफिट में कंपनी ने सेल्स से ज़्यादा यहाँ पे ग्रोथ दिखाई है।
ऐसी बात करें कंपनी के फ्री कैश फ्लो की, तो कंपनी बहुत ही अच्छा फ्री कैश फ्लो मैनेज कर रही है। आप देखें तो प्रॉफिट से ज़्यादा कंपनी फ्री कैश फ्लो है। बात करें 2020 में तो 1000 का प्रॉफिट और लगभग 1000 के कंपनी का यहाँ पे फ्री कैश फ्लो। 2021 में 1200 करोड़ का प्रॉफिट और 1670 का फ्री कैश फ्लो। और ऐसे बात करें 2024 में तो सोलह सौ छप्पन करोड़ का नेट प्रॉफिट आया था और कंपनी से अट्ठाईस सौ तैंतीस करोड़ का फ्री कैश फ्लो है। तो कंपनी प्रॉफिट से ज़्यादा पैसा अपने पास रख रही है। तो काफ़ी बात करें तो कैश फ्री होल्डिंग वाली कंपनी है। कंपनी को बार बार पैसे की रिक्वायरमेंट नहीं है, कंपनी अच्छे से कैश अपने पास रख पा रही है, जो भी प्रॉफिट वगैरह उसको बार बार इन्वेस्ट नहीं करना पड़ता। तो कैश के हिसाब से बात करें तो कैश रिच कंपनी है। ऐसे देखें कंपनी का डिविडेंड पेमेंट, तो कंपनी डिविडेंड भी अच्छा पेमेंट करती है। 105% दिया 2022 में। वैसे भी देखें तो 60% पैंसठ परसेंट की कंपनी एवरेज से पाँच साल में, तो कंपनी अच्छा डिविडेंड पेमेंट भी करती है। क्योंकि हमने देखा कंपनी कैश जो कैश है वो काफ़ी अच्छा अवेलेबल है, कंपनी को बार बार अपने बिजनेस में पैसा लगाने की जरूरत नहीं है, तो कंपनी उस पैसे के थ्रू यहाँ पे डिविडेंड पेमेंट कर रही है। तो अच्छा डिविडेंड पेमेंट करने वाली कंपनी है। फिर बात करें डेट बाय इक्विटी रेशियो की, कंपनी कितना डेट लिया हुआ है, कितना अपना पैसा लगाया है। कोई कोई भी कंपनी अगर हाई डेट होल्ड करती है तो हाई रिस्क की कंपनी बन जाती है, क्योंकि उतना ज़्यादा उसको इंटरेस्ट का बर्डन आता है और कुछ टाइम बाद वो पैसा भी कंपनी को वापस करना पड़ता है अपने बिजनेस निकाल के। तो डेट बाय इक्विटी रेशियो एक इंपॉर्टेंट रेशियो होता है किसी भी कंपनी को चेक करने के लिए। यहाँ देखिए तो कंपनी का डेट बाय इक्विटी है जीरो पॉइंट फाइव नाइन का, यानी कि पचास परसेंट से ज़्यादा पैसा कंपनी ने लोन लिया हुआ है अपने इक्विटी के अगेंस्ट, लगभग साठ परसेंट देखें तो कंपनी काफ़ी हाई डेट होल्ड करती है, जबकि पैसा अच्छा खासा अवेलेबल है, डिविडेंड कंपनी पेमेंट करे, लेकिन फिर भी देखें तो कंपनी डेट लेके बैठी है, उसको उसके ऊपर इंटरेस्ट भी पेमेंट करना पड़ता होगा। उससे साथ बात करें कंपनी इंटरेस्ट कवर रेशियो की, तो कंपनी एट टाइम्स का आईसीआर यानी कि इंटरेस्ट कवर रेशियो है। तो कंपनी अच्छे से पैसा अवेलेबल है उसके इंटरेस्ट को पेमेंट करने के लिए हम देख लें कंपनी कैश रिच है, लेकिन फिर बात करें तो कंपनी हाई डेट होल्ड करती है, तो कहीं ना कहीं वो हाई रिस्क में ही हमारी तरफ से जाएगी। उसके बाद करें कंपनी के आर ओ यानी कि रिटर्न ऑन इक्विटी की, तो पिछले साल का आर ओ आ रहा चौबीस परसेंट का और पिछले पाँच साल की एवरेज ट्वेंटी वन परसेंट। तो कंपनी काफ़ी अच्छा आर ओ जनरेट कर रही है, अच्छे से अपने इन्वेस्टर के पैसे को यूज़ कर रही है, उसके ऊपर रिटर्न जनरेट कर रही है। तो बात करें सारे पैरामीटर की, तो जैसे हमने देखा कंपनी के रेवेन्यू बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं है, प्रॉफिट ठीक ठाक बढ़ा है, कंपनी हाई डेट होल्ड करती है, लेकिन डिविडेंड अच्छा पेमेंट कर रही है। तो कुल मिला देखें तो थोड़े जो हैं पैरामीटर्स वो पॉजिटिव हैं, थोड़े नेगेटिव हैं, तो एवरेज ही फाइनेंशियल कहे जाएंगे, बहुत ज़्यादा अच्छे या बहुत ज़्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी फाइनेंशियल कंपनी के नहीं है, एवरेज से ही फाइनेंशियल कंपनी होल्ड करती है। और अब हम बात करते हैं कंपनी की वैल्यूएशन के बारे में कि आज दिन इसका जो शेयर प्राइस चल रहा है उसकी अर्निंग के हिसाब से हमें सस्ते शेयर मिले या फिर महंगे शेयर मिल रहे हैं। और इस तरह की कंपनी की वैल्यूएशन करने के लिए मैं यूज़ करता हूँ डिस्काउंटेड कैश फ्लो एनालिसिस। उसके अंदर कंपनी को फ्री कैश फ्लो को वैल्यू करते हैं, कंपनी कितना फ्री कैश फ्लो जनरेट कर रही है उसके हिसाब से उसकी कितनी वैल्यू बनती है। और यहाँ पे हमने कंपनी की फ्री कैश फ्लो का डेटा चेक किया था फाइनेंशियल में, तो 2022 में था कंपनी का 1600 करोड़ पे, 2023 में लगभग 1800 करोड़ पे और 2024 में 2800 करोड़ पे। अब क्योंकि इसमें डिफरेंस आ रहा है तो पिछले तीन साल कंपनी की फ्री कैश फ्लो की एवरेज ले लेते हैं और पिछले तीन साल कंपनी की फ्री कैश फ्लो की एवरेज है 2000 करोड़ पे, यानी कि लगभग 2000 करोड़ पे टोरेंट फार्मास्यूटिकल लिमिटेड हर साल फ्री कैश फ्लो जनरेट करती है। और इस फ्री कैश फ्लो के हिसाब से पूरी कंपनी की वैल्यू बनती होती है एक लाख करोड़, यानी कि अगर हमें इस कंपनी से 2000 करोड़ पे हर साल फ्री कैश फ्लो कमाना है तो हमें एक लाख करोड़ रुपए आज के डेट में इन्वेस्ट करने पड़ेंगे। ये इस वैल्यूएशन का मतलब है। तो देखिए पूरी कंपनी वैल्यू एक लाख करोड़ पे।
अब इसको हम नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड करेंगे तो पर शेयर की फेयर वैल्यू निकल के आएगी और इस कंपनी की पर शेयर की फेयर वैल्यू है तीन हज़ार रुपये पर शेयर, यानी कि अगर हम तीन हज़ार रुपये पर इक्विटी शेयर के हिसाब से इस कंपनी इन्वेस्ट करेंगे तो कंपनी को फेयर प्राइस पर खरीदेंगे। ठीक, कंपनी इतना फ्री कैश फ्लो जनरेट करती है, उसके हिसाब से इसकी इतनी वैल्यू बनती है। तो तो हमारे हिसाब से फेयर वैल्यू। अब बात करते हैं कंपनी के करंट मार्केट प्राइस की कि अभी प्राइस क्या चल रहा है। तो अभी कंपनी का प्राइस चल रहा है तीन हज़ार एक सौ तीस रुपये पर इक्विटी शेयर का, लगभग इकतीस सौ रुपये के आसपास। तो देखें तो उस हिसाब से कंपनी हमें फेयर वैल्यू मिल रही है। कंपनी के साथ में मार्जिन सेफ्टी अवेलेबल नहीं है, लेकिन कंपनी ओवर वैल्यूएशन में भी नहीं है। तो ये तो बात हुई कंपनी की वैल्यूएशन के हिसाब से जो हमने निकाली थी फ्री कैश फ्लो से। अब हमने देखा था कंपनी का फ्री कैश फ्लो उसकी नेट प्रॉफिट से ज़्यादा था। तो इसका प्राइस बाय अर्निंग रेशियो देखें जो कि नेट प्रॉफिट निकाला जाता है तो कंपनी का प्राइस बाय अर्निंग रेशियो काफ़ी हाई आ रहा है सिक्सटी थ्री का, जबकि इंडस्ट्री का प्राइस बाय ट्वेंटी एट है। तो उस हिसाब से कंपनी एक हाईली ओवर वैल्यूड कंपनी है। हमने चेक किया था कंपनी की फाइनेंशियल भी ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा बढ़िया नहीं है। तो कुल मिला के मैं देखूँ तो कंपनी अच्छी है, कंपनी टॉप टेन कंपनी में से एक है। कंपनी का बिजनेस लेकिन देखें तो बहुत ज़्यादा इंक्रीज पिछले पाँच साल में नहीं हुआ है और कंपनी के पास अभी वैल्यूएशन हम चेक करें तो कंपनी सस्ती भी हमें नहीं मिल रही है। तो बहुत ज़्यादा अच्छा ऑप्शन मुझे अभी Invesment के लिए कंपनी ये नहीं लग रही। इसका शेयर प्राइस अगर दो हज़ार या अट्ठारह सौ, पंद्रह सौ के आसपास मिल जाए तो बिल्कुल हम अच्छे से कह सकते हैं कि चलो कंपनी अंडर वैल्यूएशन में है, बाकी सब चीज़ें भी ठीक ठाक है, तो हम Invesment ले सकते हैं। लेकिन यहाँ देखें तो कंपनी मुझे ओवर प्राइस की तरफ ही जाती हुई दिखाई दे रही है और जो भी हमने डेटा चेक किया वो सब पास रिकॉर्ड है। हो सकता है कंपनी फ्यूचर में ऐसा परफॉर्म करे ना करे और शेयर प्राइस कंपनी गिर जाए। तो सब देखें तो अगर ज़्यादा ही आपको अच्छी लग रही कंपनी, थोड़ा उस हिसाब से आप देख सकते हो Invesment के लिए। अदरवाइज कहें तो काफ़ी अच्छी कंपनी दूसरी अवेलेबल है। टॉप फाइव अगर हम देखें तो फार्मास्यूटिकल कंपनी में सन फार्मास्यूटिकल है, दूसरी कंपनी है, उनका प्राइस देखें तो वो प्राइस ठीक लग रहा है मुझे और उनका जो मार्केट शेयर है और उनकी जो यूएस में पकड़ है वो कहीं ज़्यादा इस कंपनी से है, तो वो ज़्यादा बेटर ऑप्शन हो सकते हैं। और अगर आपने इन्वेस्ट किया है तो आप देख लीजिए आपने किस प्राइस पे लिया था और अब उसका जो प्राइस है उस हिसाब से आप प्रॉफिट में हैं या लॉस में जा रहे हैं, जैसे भी है उस हिसाब से आप देखें तो थोड़ा रिकनसाइल इसको कर सकते हैं। तो कुल बात करें तो कंपनी ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा बढ़िया फाइनेंशियल है, बहुत ज़्यादा अच्छी कंपनी मुझे नहीं लग रही है फाइनेंशियल के हिसाब से, और प्राइस भी अभी मुझे ज़्यादा इस कंपनी का लग रहा है, इसलिए मेरे हिसाब से अभी सही समय नहीं है इस कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए। तो इस तरह से बात करें तो कंपनी के बारे में आपको डिटेल नॉलेज दे दी है। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी। आपने इस वीडियो को देखने के लिए और मुझे इतना समय दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।